तो आज हम सीखने वाले कि एरे को किस तरह से क्रिएट करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये वीडियो नंबर टू है JavaScript एरे का। इसके पहले भी मैंने एक वीडियो बनाई है, उसमें उसके अंदर मैंने बताया कि हम क्यों arrays को यूज़ करेंगे। तो आज हम एरे को क्रिएट करना सीखेंगे। तो पहली लाइन है using an array literals is the easiest way to create a JavaScript array. तो जैसे कि मैंने पहली वीडियो में बताया था कि जो एरे लिटरल होते हैं वो क्या होते हैं। अगर आपने वो वीडियो देखी तो अच्छी बात है, अगर नहीं देखी तो मैं यहाँ पे बता देता हूँ। एरे लिटरल होते हैं स्क्वायर ब्रैकेट, ठीक है। जैसे हम एरे बना रहे हैं, जैसे कि ये एक एरे का सिंटेक्स है, कॉन्स्ट हो गया, एरे नेम इक्वल्स टू, आपको इसको, आपको जो ये स्क्वायर ब्रैकेट दिख रहे हैं इनको बोलते हैं एरे लिटरल्स। ये क्या करते हैं, ये हमारे JavaScript को बताते हैं कि हम JavaScript एरे यूज़ कर रहे हैं। ये जो बत, ये जो टेम्पलेट लिटरल दिख रहे हैं ये JavaScript को बताएंगे कि हम एरे यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो ये हमारा एक एरे बन चुका है, ठीक है। अभी नेक्स्ट है, it is a common practice to declare arrays with the const keyword. Basically array को हम ज़्यादा चेंज नहीं करते हैं, इसके लिए uh, अच्छी प्रैक्टिस है कि आप जब भी एरे बनाओ तो कॉन्स्ट कीवर्ड के साथ बनाओ। जैसे कि यहाँ पर इसने बनाया है कॉन्स्ट एरे का नाम कार हो गया, तो एक एरे बन गया। अभी एरे कैसे बना, क्योंकि हमने यहाँ पर टेम्पलेट लिटरल यूज़ किया। अगर आप ये टेम्पलेट लिटरल्स यूज़ नहीं करोगे तो आपका एरे नहीं बनेगा और, और JavaScript आपको एरर्स थ्रो कर देगा, ठीक है। तो जब भी आप एरे बनाओ तो टेम्पलेट लिटरल्स के अंदर बनाओ और उसका जो कीवर्ड रखोगे वो क्या रखोगे, कॉन्स्ट कीवर्ड रखोगे, ठीक। Spaces and line breaks are not important, a declaration can span multiple line. इसका क्या मतलब है, अगर आप एक एरे बना रहे हो कार नाम का, ठीक है, जैसे कि पिछली स्लाइड में आपने देखा था एक हमने कार नाम का एरे बनाया था, उसमें क्या था, हमारी जितनी भी वैल्यूज़ थी वो सारी एक लाइन में थी, ठीक है। अगर आप वैसा नहीं करना चाहते हो, अगर आप ऐसा लिखना चाहते हो तो आप ऐसा भी लिख सकते हो, it doesn't matter, ठीक है। आप एक लाइन में भी लिख सकते हो और आप नेक्स्ट नेक्स्ट लाइन में भी लिख सकते हो, सेम वही काम होगा। कॉन्स्ट कार नाम का एक एरे बनाया, उसके अंदर टेम्पलेट लिटरल्स के अंदर वैल्यूज डाल दी डबल इन्वर्टेड कोमा में by separated a single comma, right. You can also create an array and then provide the element. इसका क्या मतलब है, यानी कि आपने सबसे पहले एक एरे बनाया, एक एम्प्टी एरे बनाया। एम्प्टी एरे कैसे बनाते हैं, एक आप कॉन्स्ट कीवर्ड लोगे, फिर एरे का नाम दोगे और उसके बाद सिर्फ आपको एरे का टेम्पलेट लिटरल यानी कि स्क्वायर ब्रैकेट डाल के छोड़ देना है। तो इससे क्या होगा, आपका एक एम्प्टी एरे बन चुका है, ठीक है, कार नाम का एक एम्प्टी एरे बन चुका है। इसको आप फ्यूचर में आप वैल्यू भी डाल सकते हो, इसको एक्सेस भी कर सकते हो। तो इसको किस तरह से हम वैल्यू डालेंगे इसके अंदर, इसके अंदर सबसे पहले आपको एरे का नाम लिखना है। और मैंने मेरी जो पहली वीडियो थी उसके अंदर मैंने बताया था कि एरे के अंदर इंडेक्स क्या होते हैं।
इंडेक्स को आप इस तरह से समझ सकते हो, एक आईडी होती है, ठीक है, जैसे कि जीरो वन टू थ्री, और एरे के अंदर always index starts from zero, तो जीरो से इंडेक्स स्टार्ट होते हैं। तो मैं यहाँ पर क्या बोल रहा हूँ, कार्स जीरो यानी कि जीरो इंडेक्स पे ये जो नाम है ना साब कार का, वो उसमें डाल दो। फिर मैं क्या बोल रहा हूँ, कार्स की वन नंबर इंडेक्स पे वोल्वो नाम का एक एलिमेंट डाल दो। फिर मैं बोल रहा हूँ कार्स नंबर टू इंडेक्स पे बीएमडब्ल्यू नाम का एक एलिमेंट डाल दो। तो ये क्या करेगा, जीरो वन टू यानी कि जीरो पे साब डाल देगा, वन पे वोल्वो डाल देगा, टू पे बीएमडब्ल्यू डाल देगा। तो इस तरह से हम एक एम्प्टी एरे बनाकर उसके अंदर बाद में वैल्यूज डाल सकते हैं। I hope आपको इस वीडियो में कोई डाउट नहीं होगा। अगर फिर भी कोई डाउट है, कुछ नहीं समझ में आया है, तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में अपना डाउट कमेंट कर दो। वो जो आपका डाउट है वो मैं नेक्स्ट वीडियो में क्लियर कर दूंगा, ठीक है। अगर आप वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.